हेलो my YouTube family, कैसे हैं आप सब? तो आज मैंने schezwan fried rice बनाया है और मैंने आज दो तरीके का schezwan fried rice बनाया है। तो मैंने इसको किस तरीके से बनाया है मैं पूरा आपको बताऊंगी, तो वीडियो स्किप बिल्कुल भी नहीं करना है, पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा। और ये दोनों तरह का schezwan fried rice बहुत टेस्टी बना था। आप ये बच्चों के लंच स्नैक्स में दे सकते हैं, ब्रेकफास्ट में भी खा सकते हैं। तो चलिए चलते बनाने के प्रोसेस में। तो मैंने यहाँ गाजर, प्याज, टमाटर, शिमला मिर्च, बीन्स और ग्रीन चिल्ली यानी कि हरे मिर्च को काट लिया है बारीक बारीक। आप अपने हिसाब से और भी बारीक इसको कर सकते हैं। और एक मुट्ठी के करीब मैंने इसमें कॉर्न लिया है। तो आपके पास इसमें से कोई भी सब्जी अगर नहीं हो तो मत डालिए, और है तो डाल दीजिए, या फिर अपना पसंदीदा सब्जी ऐड करिए जो भी आपको पसंद हो। तो इधर कढ़ाई गर्म हो चुका है, तो मैंने इसमें दो चम्मच भर के तेल डाला है। और यहाँ तड़के में मैं गार्लिक और जिंजर यहाँ डाल लूँगी। और ये क्वांटिटी थोड़ा सा ज़्यादा रहता है schezwan fried rice में, गार्लिक जिंजर का टेस्ट बहुत खुल के आता है, बहुत अच्छा आता है। और दस करी पत्ता और ग्रीन चिल्ली जो मैंने कट करके रखा था वो भी मैंने डाल दिया है। फिर एक एक करके सब्जियां डालते जाएंगे। तो बीन्स थोड़ा सा लेट होता है पकने में, तो सबसे पहले मैंने प्याज के पहले भी बीन्स डाल दिया है। तो उसके बाद मैं यहाँ पे प्याज डालूंगी। और आपको जो भी सब्जियां पसंद हो आप इसमें डालो। आप इसमें बीट रूट भी डाल सकते हैं, अभी मेरे पास नहीं था तो मैंने नहीं डाला। उसके बाद फिर मैं यहाँ पे गाजर डालूंगी। और एक एक करके ही सब्जियां को डालिए, क्योंकि हर सब्जियां अलग अलग अगर ये फ्राई होंगे तो बहुत अच्छा सा टेस्ट खुल के आएगा। तो ये गाजर भी अच्छी तरीके से हो रहा था, मतलब भुन गया। तो उसके बाद मैं शिमला मिर्च लास्ट में यहाँ पे डाला है, क्योंकि शिमला मिर्च बहुत जल्दी ही गल जाता है, यानी कि पक जाता है। और इसको मीडियम टू लो फ्लेम पे ही पकाइए थोड़ा सब सब्जी। फिर मैंने लास्ट में कॉर्न डाला है, कॉर्न बहुत जल्दी ही पक जाता है। और टेस्ट के हिसाब से यहाँ पे नमक डाल दीजिए। और फिर से इसको दो तीन मिनट तक हाई फ्लेम करके, इस टाइम में आप हाई फ्लेम कर दीजिए और उसको सब्जियों को अच्छी तरीके से भून लीजिए। और ये बहुत ज़्यादा मार्केट से भी अच्छा fried rice बन के तैयार होता है। और यहाँ पे मैंने एक चम्मच बड़े चम्मच से भर के सोया सॉस डाल दिया है। और एक मुट्ठी सिर्फ काट के मैं इसमें बंधा गोभी डाल रही हूँ। ऐसे तो बंधा गोभी का जो क्वांटिटी है वो थोड़ा सा ज़्यादा इस fried rice में होता है, लेकिन मुझे थोड़ा कम पसंद है तो मैं इन्हें कम ही डाला। आपको पसंद है तो बंधा गोभी का क्वांटिटी बढ़ा दीजिए। लास्ट में मैंने टमाटर डाल दिया है और इसको अच्छी तरीके से हाई फ्लेम में भून लेंगे। और इस स्टेज में आप जो schezwan fried rice में डालने का होता है, शेजवान चटनी, वो आप इसमें दो चम्मच भर के, इतना क्वांटिटी अगर आप, मैं चार लोगों के लिए यहाँ बना रही हूँ तो दो चम्मच चटनी काफ़ी है। आप अगर ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहे हैं तो आप चटनी का क्वांटिटी बढ़ा दीजिए। और ये बहुत चटपटा सा, यमी सा fried rice बन के तैयार होता है और सबको ये पसंद आता है। इजीली कोई भी एज के लोग इसको खा सकते हैं क्योंकि ये हार्ड नहीं होता है। और यहाँ पे चावल मैंने यहाँ पे डाल दिया है। तो ये चावल जो है मैं रात में ही बना के मैंने रख लिया था, अभी मॉर्निंग में ये बना रही हूँ। तो रात में बना के रख लिया था तो खिले खिले चावल फ्राई होते हैं। आप चाहो तो मॉर्निंग में भी जिस टाइम ये बनाना है उसी टाइम चावल बना के रख लीजिए। थोड़ा सा कम इस ये चावल को पकाना होता है और इसको हाई फ्लेम पे अच्छी तरीके से भून लीजिए। लेकिन कोशिश करिए कि रात में ही चावल मतलब जिस टाइम आप बना रहे हो उसके दो तीन घंटा पहले आप चावल बना के फ्रिज में रखिए। चावल खिले खिले बनते हैं, बहुत अच्छे बनते हैं। तो ये हो गया fried rice डन। तो मैं इसको अच्छी तरीके से सर्व करूँगी और आप बताना ये fried rice आपको कैसा लग रहा है। ऐसे तो टेस्ट कर नहीं सकते, लेकिन हाँ देखने में बताना कैसा लग रहा है। इसको मैंने सर्व किया है कटे हुए प्याज के साथ, ऊपर से इसको हरे धनिया से थोड़ा सा सजा लेंगे। और ये मीठा आम का अचार है, ये भी होममेड है। और बूंदी का रायता यहाँ पे मैंने सर्व किया, इसके साथ बहुत यमी टेस्टी लगता है। मार्केट में तो schezwan fried rice बहुत महँगा देता है, लेकिन घर में इजीली कम खर्चे में बन जाता है और बहुत यमी हेल्दी सा ये सब recipe बन के तैयार होता है। तो आप बताओ आपको ये कैसा दिख रहा है? बहुत टेस्टी दिख रहा है ना? आप घर में बनाना सबको बहुत पसंद आएगा। तो मैं दूसरा बनाना यहाँ पे स्टार्ट करती हूँ। तो यहाँ पे मैं भी मैंने सेम ही सब्जी लिया है और लेकिन यहाँ पे हरे जो प्याज होते हैं उसका यूज मैंने किया है। schezwan fried rice में ये ज़रूर पड़ता है। और चावल मैंने लिया है, इसको भी अच्छी तरीके से सबको कट कर लिया बारीक। और यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ पनीर। तो कढ़ाई गर्म हो गया है, दो चम्मच भर के फिर से मैंने तेल डाला है और इसमें मैं जीरे का तड़का लगा रही हूँ। और गार्लिक और लहसुन का यहाँ मैं चूड़ के डाल रही हूँ, यानी कि खलर में कूट के डाल रही हूँ। फिर इसमें प्याज डाल देंगे अच्छी तरीके से। इसको भी हाई फ्लेम पे ही भूनना है। और ये भी fried rice बहुत अच्छा लगता है। एक एक करके सारी सब्जियाँ डाल दीजिए, गाजर, शिमला मिर्च, प्याज जो भी आप कट करके रखे हो। और आप मेरे तरीके से ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा।
हरी मिर्च भी मैंने डाल दिया है। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा, लाइक कमेंट ज़रूर करिएगा। और अगर मेरी recipe अच्छी लगती है तो अपने फ्रेंड सर्किल में ज़रूर शेयर करिएगा प्लीज़, क्योंकि आपके कमेंट लाइक से मुझे बहुत मोटिवेशन मिलता है, मैं बहुत मोटिवेट होती हूँ। तो सारा सब्ज़ी आप इसमें डाल दीजिए, हाई फ्लेम पे ही इसको भूनिए, बहुत पसंद आएगा। एक बार मेरी तरीके से ज़रूर ट्राई करिए। फिर मैंने शिमला मिर्च डाल दिया है।
और इसको अच्छी तरीके
तरीके से हाई फ्लेम पे भून लेना है और ये बहुत यमी बन के तैयार होता है। तो इसमें मसाले में मैं, मैंने आधा चम्मच हल्दी पाउडर, थोड़ा सा धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, कलर के लिए कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है। और इसको हाई टू लो फ्लेम पे, मतलब मीडियम फ्लेम पे इसको भूनना है अच्छी तरीके से। और ये recipe आप लोगों को बहुत पसंद आएगा, आप मेरे तरीके से ज़रूर ट्राई करिएगा। और टेस्ट के हिसाब से मैंने लास्ट में यहाँ पे नमक डाल दिया है। और पहले वाले fried rice में मैंने मसाले नहीं डाले थे जो रेगुलर होते हैं, डायरेक्ट मैंने उसमें शेजवान चटनी ऐड किया था। इसमें मैं थोड़ा सा मसाला भी डालूँ, डाल दिया है मैंने। और यहाँ पे लास्ट में मैं हरे प्याज को डालूँगी और इसको अच्छी तरीके से भूनूँगी। और हरे प्याज को आप लास्ट में ही डालिए, टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। और इसमें पनीर जो मैंने लिया था वो भी डाल दिया है। और ये दोनों जो fried rice है ना बन के तैयार जो हुआ था, इतना टेस्टी लग रहा था कि क्या बताऊँ, आप ज़रूर ट्राई करना। फिर मैंने शेजवान चटनी डाला है, तो यहाँ पे मैंने चटनी का यूज थोड़ा कम किया है, one and half table spoon डाला है। उसमें मैंने भर भर के बड़े चम्मच से दो चम्मच डाला था। तो ये थोड़ा सा तीखा कम बनेगा और वो पहले वाला जो है वो तीखा थोड़ा सा ज़्यादा बनेगा। और चावल को मैंने यहाँ पे डाल दिया है। और ये जो चावल है ये अभी जस्ट जो है बना के मैंने रखा था एक घंटे पहले, उसके बाद मैं यहाँ पे डाल रही हूँ। तो दो तरीके से आपको बना के दिखा रही हूँ, एक नाइट का जो चावल मैंने बना के रखा था फ्रिज में वो, और ये कभी ये जो चावल है फ्रेश है अभी मैंने बनाया था वो है। तो आप बताना कि आपको इस दोनों fried rice में कौन सा अच्छा लगा। और मार्केट में तो सा, इतने सारे सब्जी डालते भी नहीं हैं, रेस्टोरेंट ढाबा कहीं भी भी खाओ, और पैसे भी भर भर के लेते हैं। तो आप अगर घर में कुछ अच्छा सा हेल्दी से बनाना चाहते हो तो इस तरीके से ट्राई कर सकते हैं और बहुत यमी बन के तैयार होते हैं। बाज़ार के खाने से तो सच में घर पे खाना बहुत अच्छा बनता है। लोग पता नहीं क्यों बोलते हैं ghar ka khana, ghar ka khana इतना टेस्टी बन सकता है, इतना टेस्टी होता है, इतना हेल्दी यमी होता है, क्या बोलूँ। ट्राई ज़रूर करिएगा। तो इसको भी मैंने प्याज और बूंदी का रायता बनाया था, उसके साथ सर्व किया। तो बताइए आपको कैसा लगा। अगर मेरी recipe अच्छी लगी तो लाइक कमेंट ज़रूर करिएगा। बाय।